तो मेरी जान, मैं अभी अभी singham again देख के आया हूं और आइए उस पर बात कर लेते हैं। अगर आप सिंघम फ्रेंचाइजी के हार्डकोर फैंस हो तो मुबारक हो, ये दिवाली आपके लिए डबल बोनस लेके आई है। ये मूवी आपको किसी भी एंगल से निराश तो नहीं करेगी। मूवी की कहानी की अगर बात करें तो वो तो ट्रेलर में हम देख ही चुके हैं, पूरी बेसिक थीम वही है स्टोरी की। सिंघम की वाइफ का किडनैप हो जाता है एंड उसको वापस लाने के लिए सिंघम अपनी टीम बनाता है। मुझे सबसे अच्छा जो लगा इस मूवी में, अब देखो वैसे तो बहुत सारी अच्छी चीजें हैं, लेकिन मुझे पर्सनली जो अच्छा लगा जिसके बारे में मुझे बात करना काफी ज्यादा पसंद है, वो ये कि मूवी में रामायण वाले एंगल को जिस तरह से इंटीग्रेट किया गया है that is seamless. मुझे यही डर लग रहा था कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि इसमें फोर्सफुली इसमें रामायण घुसा दी गई हो, लेकिन मूवी देखते टाइम ऐसा लगा नहीं कि ऐसा कुछ हो रहा है। जिस तरह से सिंघम के कैरेक्टर की यात्रा को श्री राम की माता सीता की खोज की यात्रा के साथ ब्लेंड किया गया है, उसमें खास बात जो मैं जरूर पॉइंट आउट करना चाहूंगा, जो कि कुछ टाइम पहले रोहित शेट्टी साहब ने भी एक इंटरव्यू में कही थी, वो ये कि मूवी में रामायण काल के घटना स्थलों को काफी सही तरीके से पोर्ट्रे किया गया है। काफी सारी प्राइम लोकेशंस थी जो रामायण की एरा में वो आज कहां पे स्थित है और किस हालात में है, वो चीज काफी अच्छी तरीके से मूवी की कहानी के साथ इंटीग्रेट की गई है। बाकी मूवी का फर्स्ट हाफ कहानी के बिल्डअप में चला जाता है, लेकिन सेकंड हाफ में जो तबाही मचनी शुरू हुई है स्क्रीन पे, तो बात तो बात दिमाग चलाने का मौका नहीं मिलेगा। मूवी का एक्शन काफी लाजवाब है। I mean Rohit Shetty साहब खुद एक्शन डायरेक्टर हैं, तो उनकी मूवीज की यूएसपी यही होती है, इसलिए तो उनकी एक्शन मूवीज देखने जाती है पब्लिक थिएटर में। हाँ, कॉमेडी मूवीज की बात अलग होती है। वेल, एक्टिंग के बारे में किसी भी एक्टर का नाम स्पेसिफिकली लेना जरूरी नहीं है, सब कोर परफॉर्मेंस दे रहे हैं मासी मूवी के हिसाब से। वैसे ही बहुत लंबी स्टार कास्ट है, एक एक के बारे में बात नहीं करेंगे, लेकिन हाँ मैं दीपिका को स्पेशली हाईलाइट करना चाहूंगा क्योंकि मूवी का ट्रेलर आने के बाद उनको काफी ज्यादा ट्रोल किया गया था, उनके कैरेक्टर को क्रिंज बोल के। लेकिन मूवी देखते टाइम भाई मुझे तो कहीं से भी कैरेक्टर क्रिंज नहीं लगा। बस हाँ थोड़ा सा एक्सेंट इधर उधर लगा मुझे, क्योंकि वो साउथ इंडियन कैरेक्टर है, लेकिन कहीं कहीं पे उनका हल्का सा मराठी एक्सेंट आ रहा था, बट ये ज्यादा फर्क नहीं डालता मूवी के एक्सपीरियंस पे। हाँ, Arjun Kapoor के बारे में भी बात करना जरूरी है भाई। ऐसा लगता है कि उन्होंने जो एक्टिंग स्कूल खोला था कुछ टाइम पहले, उसमें जाके अब खुद ही सीख रहे हैं थोड़ा थोड़ा। ये वाला उनका जो कैरेक्टर है वो सूट कर रहा था उनपे, थोड़ा लग रहा था कि हाँ भाई बंदा कुछ तो काम कर सकता है। बाकी मूवीज में कैमियो भरपूर है, लेकिन एक सरप्राइज कैमियो भी है, थिएटर में खूब तालियां सीटियां बजाने का मौका मिलेगा। अब ये सरप्राइज किसका हो सकता है वो आप खुद ही गेस कर लो, क्योंकि स्पॉइलर फ्री रिव्यू है तो मैं नाम नहीं लूंगा अभी। डिटेल वाली वीडियो में हम खुल के दूसरे चैनल पे प्रेम अनफिल्टर्ड पे बात करेंगे इसके बारे में। तो कुल मिला के ये मूवी देखने के बाद मैं इतना ही कहूंगा कि ये मूवी एक चीज का जो आपको प्रॉमिस करती है पहले से ही, वो है एंटरटेनमेंट, एंड वो भरपूर मिल रहा है मूवी में। बस वही है यार, जैसा रोहित शेट्टी की एक्शन मूवीज से एक्सपेक्टेशन हम लेके जाते हैं ठीक वैसी ही है मूवी, ना थोड़ी कम ना थोड़ी ज्यादा। बाकी मूवी के नेगेटिव्स की अगर बात करूं तो मुझे पर्सनली Jackie Shroff के कैरेक्टर के लिए थोड़ा बुरा फील हो रहा है। I mean Suryavanshi से उस कैरेक्टर को बिल्डअप दिया जा रहा है, लेकिन कुछ बहुत बड़ा उनके हिस्से में नहीं आया है। एंड मेरी ये फीलिंग पता नहीं क्यों बेबी जो उनकी बब्बर शेर वाली ग्लिम्स देख के थोड़ी और बढ़ गई है, हो सकता है इसी वजह से फील हो रहा हो। खैर तो ये थे मेरे विचार इस मूवी के बारे में। अगर आपने देख लिया तो आप भी अपने विचार कमेंट्स में बताओ, और अगर नहीं देखी तो जाके देख लो, मजा आएगा। मैं रात भर सोया नहीं हूं, अभी थोड़ी देर सो लेता हूं, फिर भूल भुलैया देखने जाऊंगा। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।